हेलो बच्चों, चलिए आज फिर से हम विज्ञान के सफ़र में चलते हैं और आज हम इस विज्ञान के सफ़र में जानेंगे कोशिका के बारे में, कोशिका के साइटोप्लाज्म के बारे में, यानी कि कोशिका द्रव्य क्या है। जैसा कि हम जान रहे हैं, पहले भी हम कई कक्षाएँ कर चुके हैं इसके। तो जीव द्रव्य यानी कि प्रोटोप्लाज्म का वह भाग जो कोशिका भित्ति या प्लाज्मा मेम्ब्रेन यानी कि कोशिका झिल्ली एवं केंद्रक यानी कि न्यूक्लियस के बीच होता है, उसे साइटोप्लाज्म या कोशिका द्रव्य कहते हैं। कहने का अर्थ ये हुआ कि देखिए यहाँ पे ये सेल मेम्ब्रेन है, ये एनिमल सेल है, इसलिए इसमें सिर्फ सेल मेम्ब्रेन ही होगा और प्लांट सेल होता तो फिर इसके बाहर में एक सेल वाल होती। तो सेल मेम्ब्रेन और केंद्रक के बीच में यानी कि इसके और इसके बीच में जो ये जगह देख रहे हैं आप, इसी जगह को क्या कहते हैं, साइटोप्लाज्म। और साइटोप्लाज्म के अंदर ही जितने कोशिका अंगक पाए जाते हैं वो सारे होते हैं, जैसे mitochondria, endoplasmic reticulum, ribosome, centrosome, microtubules, lysosome, vacuoles, Golgi body, और ये सारी चीज़ें होती हैं। ये सारी चीज़ें साइटोप्लाज्म में तैरती रहती हैं, ये इसके चारों ओर तैरती रहती है। तो कोशिका द्रव्य जो है ये कैसा होता है, अकार्बनिक पदार्थ है। इसमें खनिज लवण, जल तथा कार्बनिक पदार्थ जैसे वसा, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन आदि होते हैं और यह निर्जीव होती है। साइटोप्लाज्म जो होता है ये काफ़ी क्या होता है, गाढ़ा होता है, पारभासी यानी कि उसमें दिखाई पड़ता है, और ये चिपचिपा होता है, यानी कि इसको छूने से वो चिपचिप जैसा लगता है। इसमें अनेक संरचनाएं होती हैं, यानी कि जितने सारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं, अंगक होते हैं, ये सारे इसी में पाए जाते हैं। और यूकैरियोटिक सेल में जो है, यानी कि ये एनिमल सेल है, ये सेल कौन सा है, ये यूकैरियोटिक सेल है, क्योंकि इसमें न्यूक्लियस पाया जाता है और न्यूक्लियस के चारों ओर क्या है, ये मेम्ब्रेन है, और ये एनिमल सेल है तो ये यूकैरियोटिक सेल है, पूर्ण विकसित ये कोशिका है। तो इसमें जितने सारे अंगक पाए जाते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया हुआ, जो भी हुआ, लाइसोसोम, गोल्जी बॉडी, इसमें सब में क्या होता है, झिल्ली पाई जाती है। लेकिन वहीं प्रोकैरियोटिक सेल के जितने अंगक होते हैं उसमें झिल्ली नहीं पाई जाती है और उसमें उसमें जितने सारे मटेरियल होते हैं वो सारे साइटोप्लाज्म में तैरते रहते हैं। तो ये अंतर है यूकैरियोटिक सेल और प्रोकैरियोटिक सेल में। और इसको जो है हम, ये जो एनिमल सेल हम अभी हम बना के दिखाएं आप लोगों को, इस इस चित्र को देखने के लिए हमें मतलब साधारण माइक्रोस्कोप की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इसको देखने के लिए हमको इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप की ज़रूरत पड़ती है, तभी हम इस चित्र को और भी बड़ा देख सकते हैं, अदरवाइज़ हम इसको नहीं देख पाएंगे साधारण माइक्रोस्कोप से।
अच्छा से अच्छा जो माइक्रोस्कोप माइक्रोस्कोप होता है ना, उसमें आ, कोई भी चित्र जो है, कोई भी वस्तु जो है, उसका फ़ोटो सिर्फ 2000 गुना ही बड़ा दिखाई पड़ता है। लेकिन जो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप होता है उसमें लगभग किसी भी चीज़ को देखने से वो एक लाख अस्सी हज़ार बड़ा दिखाई पड़ता है। यानी कि आप सोचिए कि वो कितना बड़ा दिखाई पड़ता है, तब जाके हम आ, किसी भी सूक्ष्म जीव या सूक्ष्म जो अंग, तब सूक्ष्म विज्ञान को हम इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा ही विस्तृत रूप से अध्ययन कर सकते हैं। और हम ये भी कह सकते हैं कि जब इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का आविष्कार हुआ तो सूक्ष्म विज्ञान में क्रांति आ गई और हम आज हर चीज़ का अध्ययन उसके द्वारा कर सकते हैं। अभी हम लोग कोरोना वायरस के बारे में भी जान रहे हैं, उसके हर दिन नए नए रूप देखने के लिए मिल रहा है। ये सारे जो हम अभी देख रहे हैं वो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से ही दिखाई पड़ता है, या उससे भी ज़्यादा अभी तो इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप भी बहुत ही ज़्यादा उन्नत किस्म के हो गए हैं। तो वो सारे जो जितने सारे स्टडीज़ होती है वायरस के बारे में, बैक्टीरिया के बारे में, वो सारे मतलब बहुत ही पावरफुल इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के द्वारा देखा जाता है। अब चलते हैं हम इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। ये कोशिका का अंगक पाया जाता है और हम अब इसके बारे में थोड़ी सी जानकारी हासिल करते हैं। ये जो इंडो आप यहाँ देख रहे होंगे, इसका बड़ा चित्र देख रहे होंगे, ये इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम का सारा चित्र है। ये ये न्यूक्लियस है ये बीच में, और इससे ये कनेक्टेड रहता है, यह कनेक्टेड रहता है। यह पाया जाता है किसमें, जंतु और पादप दोनों कोशिकाओं में यह पाया जाता है। यह काफ़ी मतलब सूक्ष्म यानी कि माइक्रोस्कोपिक, और यह ब्रांच के मतलब देख ही रहे होंगे कि कैसे तरह यह जाली के द्वारा झिल्लीदार और बहुत सारी नलिकाओं के द्वारा ये पूरा जाल जाल की तरह पूरे कोशिका में फैला होता है। इसी जटिल जाल को क्या बोलते हैं, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। यह वसा एवं लाइपोप्रोटीन का बना होता है। ये जो बना होता है ये किसका बना होता है, यह वसा और लाइपोप्रोटीन का बना होता है। इस सेल में जो है कभी-कभी केंद्रक की बाहरी झिल्ली से प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक फैली होती है। जैसे हम लोग यहाँ देख रहे हैं कि केंद्रक से सटा हुआ है ही, और केंद्रक से सटा हुआ के साथ-साथ यह प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक भी बिखरी हुई रहती है। इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से दिखाई पड़ने से, जैसे कि ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से देखा गया ये फोटो है जिसको मैंने बनाया है, तो अगर हम देखेंगे तो ये इस तरह से दिखाई पड़ेगा और इसको देखने पर हम इसको दो भागों में बांट सकते हैं। आप यहाँ देख रहे होंगे कि कुछ बूंदे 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 यहाँ इस क्षेत्र में है और इस क्षेत्र में फिर नहीं है। तो इस क्षेत्र में जो ये बूंदे बूंदे ये है, ये क्या है, इसको हम लोग क्या कहते हैं, राइबोसोम। इस छोटी छोटी जो बिंदी है इसको क्या बोलते हैं, ये राइबोसोम है। और ये राइबोसोम इसके एक भाग में चिपका हुआ रहता है, जिस कारण से इसको क्या बोलते हैं, रफ ई आर यानी कि खुरदरी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, खुरदरी अंतःप्रद्रव्य जालिका। और ये देखिए यहाँ पे सिर्फ यहाँ पे राइबोसोम नहीं पाया जाता है इस एरिया में, तो इसको क्या बोलेंगे, smooth E R, smooth smooth endoplasmic reticulum, चिकना अंतःप्रद्रव्य जालिका। तो ये स्ट्रक्चर के आधार पर या राइबोसोम के राइबोसोम के कारण यह दो भागों में हम इसको बांट सकते हैं, एक ई आर यानी कि रफ इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम और एक स्मूथ इंडोप्लाज्मिक इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। तो अब इसको हम जानते हैं कि इसके आखिर इसका कार्य क्या है। कोशिका में अगर कोई भी अंगक होता है तो उसका कोई ना कोई कार्य जरूर होता है। तो अब हम इसके कार्य के बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। ये अब कार्य के बारे में थोड़ी सी चर्चा करते हैं। तो ये क्या है, अंतःप्रद्रव्य जालिका जो है झिल्ली नुमा हो रही है, हम देख ही रहे हैं। ये पूरा झिल्ली की तरह होती है, एकदम पूरा नलिकाओं के रूप में होती है, एकदम पूरी छोटी छोटी पतली पतली नलिकाएं टाइप की होती है। और इसमें क्या भरा होता है, इसमें भरा एक द्रव्य भरा होता है। इसलिए यह साइटोप्लाज्म में पदार्थों यानी कि मुख्यतः प्रोटीन का संचार करती है, अर्थात यह अंतःकोशिकीय परिवहन तंत्र का निर्माण करती है। मतलब ये पाइप जैसी होती है, पतली पतली पाइप जैसी होती है, तो इसके अंदर द्रव्य भरा होता है और ये कोशिकीय परिवहन तंत्र का काम करती है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम का कार्य करती है कोशिका के लिए। यानी कि किसी भी चीज़ को, किसी भी पदार्थ को कहीं से कहीं ले जाना हो ले जाना हो तो इसी नलिकाओं के द्वारा कोशिका एक स्थान से दूसरे स्थान तक भेजती है। ये परिवहन तंत्र का कार्य, कोशिकीय परिवहन तंत्र का कार्य करती है। स्मूथ जो है इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम वसा एवं कोलेस्ट्रॉल संश्लेषण में भाग लेती है। कुछ वसा प्रोटीन के साथ मिलकर कोशिका झिल्ली बनाने में सहायता करती है। यानी कि कुछ जो इसमें वसा वगैरह पाई जाती है वो क्या करती है, प्रोटीन के साथ मिलके कोशिका झिल्ली, यानी कि ये जो कोशिका झिल्ली देख रहे हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन, इसको बनाने में जब कोशिका का निर्माण होने लगता है तो उस टाइम उसको बनाने में मदद करती है। कोशिका द्रव्य को यांत्रिक सहायता प्रदान करती है और यह कोशिका द्रव्य को क्या करती है, यांत्रिक सहायता प्रदान करती है, पूरी मजबूती से उसको खड़े रखती है। इसको कोशिका तंत्र का कंकाल तंत्र भी कहते हैं, स्केलेटन सिस्टम भी कहते हैं, क्योंकि ये पूरी जाली कोशिका में एक, एक उसको स्ट्रक्चर प्रदान करने में सहायता करती है। ये पूरे कोशिका में एक झिल्ली जैसी बिछी हुई रहती है। आप लोगों ने देखा होगा कि किसी किसी कोई कोई फल में पूरे रेशे टाइप के उसमें होते हैं और उसको मजबूती प्रदान करती है। तो लगभग ये भी उसी का कार्य करती है, जैसे कि नेनुआ घेरा वगैरह में ये होता है, देख रहे जाली टाइप का रहता है ताकि उसको मजबूती प्रदान करती है। तो उसी तरह कोशिका में भी यह कोशिका को मजबूती प्रदान करती है। यह सेल डिवीज़न के टाइम टाइम में ये क्या करती है कि सेल डिवीज़न के टाइम में सेल प्लेट और न्यूक्लियर मेम्ब्रेन का भी निर्माण करती है। जैसे ये जो सेल डिवीज़न के, जब सेल डिवीज़न होता है तो ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जो देख रहे हैं यहाँ पे, ये ये इसके निर्माण में भी भाग लेती है। और न्यूक्लियस से, ये आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये न्यूक्लियस है, ये जेनेटिक मटेरियल होता है यहाँ पे, और इसको आने जाने के लिए जेनेटिक मटेरियल को साइटोप्लाज्म में आने जाने के लिए क्या करती है, उसके लिए रास्ता बनाती है। यानी कि यह परिवहन तंत्र जो मैंने कहा अभी कि परिवहन तंत्र के रूप में उसको आने जाने का रास्ता प्रदान करती है। और जो है रफ ईआर जो है ये प्रोटीन संश्लेषण में भी मदद करती है। हम यहाँ हमने देखा कि साइटोप्लाज्म में क्या अनेक तरह के कोशिका अंगक पाए जाते हैं। उनमें उनमें से सबसे पहला हम लोगों ने देखा अभी क्या, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के बारे में, अंतःप्रद्रव्य जालिका। यह क्या न्यूक्लियस से लेकर यह न्यूक्लियस है, ये न्यूक्लियस से लेकर प्लाज्मा मेम्ब्रेन तक फैली हुई रहती है। ये दो प्रकार की होती है, एक रफ ई आर ए और एक स्मूथ ई आर ए। रफ इसलिए क्योंकि इसके सरफेस पर क्या राइबोसोम चिपका हुआ रहता है, इसलिए यह रफ होती है, और एक में राइबोसोम चिपका हुआ नहीं रहता, इसलिए वो चिकनी टाइप की होती है, वो स्मूथ होती है। और इसका कार्य हम लोगों ने देखा क्या कि ये पूरे कोशिका को यांत्रिक सहायता प्रदान करती है, ये पूरे कोशिका तंत्र का कंकाल तंत्र का रोल निभाती है, प्रोटीन संश्लेषण करती है, परिवहन तंत्र का कार्य करती है, सेल डिवीजन के टाइम में न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के निर्माण में सहायक है, फिर प्रोटीन संश्लेषण में सहायक है, और यह साइटोप्लाज्म से साइटो सॉरी न्यूक्लियस से साइटोप्लाज्म में जेनेटिक मटेरियल को आने जाने का रास्ता प्रदान करती है। ये हमारा आज का टॉपिक क्या रहा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम। और ये कोशिका अंगक बहुत ही आ, बहुत ही महत्वपूर्ण है और ये अपना महत्वपूर्ण कार्य पूरे कोशिका में निरंतर करती रहती है। आज हम लोग आज हम लोगों ने क्या सीखा, कोशिका द्रव्य क्या है, कोशिका द्रव्य क्या है। कोशिका द्रव्य में ये जो देख रहे हैं सेल मेम्ब्रेन और ये न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच की जगह को क्या बोलते हैं हम लोग, साइटोप्लाज्म यानी कि कोशिका द्रव्य। और इसी कोशिका द्रव्य में अनेकों कोशिका अंगक पाए जाते हैं, जैसे माइटोकॉन्ड्रिया हुआ, ईआर हुआ, लाइसोसोम हुआ, गोल्जी बॉडी हुआ, माइक्रोट्यूबल्स हुआ, सेंट्रोसोम हुआ, राइबोसोम हुआ और अनेक तरह के माइक्रोट्यूबल्स पाए जाते हैं। और उसी में से पहला हम लोगों का क्या रहा, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, और यह इसको हिंदी में कहते हैं अंत प्रद्रव्य जालिका। जालिका इसलिए क्योंकि यह पूरे जाल के द्वारा जालनुमा पूरे कोशिका में फैला हुआ रहता है और इसका मुख्य कार्य है परिवहन तंत्र के रूप में कार्य करना। कोशिका में जितने सारे पदार्थ का आना जाना कोशिका एक दूसरे एक जगह से दूसरी जगह होता है, ये इसी इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम के द्वारा होता है। और यह प्रोटीन संश्लेषण, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन, जेनेटिक मटेरियल के आने जाने में यह सहायता प्रदान करता है और यह पूरे कोशिका को यांत्रिक सहायता देता है और यह कंकाल तंत्र के रूप में उसको मजबूती प्रदान करता है। बस आज के लिए इतना ही। Thank you.